नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूँ suresh shrimali. Awakening Mantra में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अक्सर हमारे माता पिता बड़े बुजुर्गों से हम ये कहते हुए जरूर सुनते हैं कि जो भगवान करता है वो सब अच्छे के लिए करता है। ऐसी ही एक घटना आपको जरूर आज इस बात पर विश्वास दिला देगी कि हाँ, ये बात सच है। प्रिय साथियों, दरअसल एक समय की बात है, एक राजा अपने कर्म और अपने जो शासन है उस पर विश्वास करता था, भगवान और ऐसी किसी शक्ति पर विश्वास नहीं करता था। और उसका जो एक मंत्री है <clears throat> वो हर बात में एक ही बात बोलता है कि जो भगवान करता है सब अच्छे के लिए करता है। और वो राजा उस मंत्री से बड़ा चिढ़ता था। एक बार की बात है, सब लोग अपने लाभ लश्कर के साथ राजा जी गए एक जंगल में शिकार करने के लिए, और वहां शिकार करने के लिए जैसे उन्होंने तीर चलाया, उनका अंगूठा जो है वो तीर से कट जाता है, मतलब वापस घाव हो जाता है। तो वो तीर छोड़ देते हैं, शिकार चला जाता है। उसके बाद बिना मरहम पट्टी करने के वो मंत्री कहते हैं भगवान जो करते हैं सब अच्छे के लिए करते हैं। राजा को बहुत गुस्सा आता है। राजा कहता है कि ये बात पांच मिनट बाद भी कह सकते थे भाई, अभी मेरे पट्टी करते थे, थोड़ा मरहम कर देते, लेकिन वो नहीं किया और तुमने ऐसा बोला, इसमें भगवान को क्या खुशी मिल रही है। उसको कोड़े मारते हैं, देश निकाला दे देते हैं और मंत्री पद से इस्तीफा दिलवा देते हैं और वहां से उसको निकाल के जेल में डाल देते हैं। फिर राजा जी कहते हैं आज हम अकेले शिकार करेंगे, और बहुत गुस्से में तेजी से घोड़ा दौड़ाते हैं। सारे जो उनके लाव लश्कर वाले लोग थे वो कहीं पीछे छूट गए और राजा जी आगे चले गए। वहां जाने पर उन्हें पता नहीं था कि वो कहां जा रहे हैं। एक कबीले में जाकर वो फंस जाते हैं। वहां कबीले के लोग आते हैं और कहते हैं, उनके महाराज ने, उनके गुरु ने कहा था कि आज जो बाहरी व्यक्ति पहला दिख जाए उसके सर को हम कलम करेंगे ताकि हम देवी मां को बलि दे सकें। तो वो लोग इंतजार कर रहे थे कि आज कोई आए, और वहां पर राजा ही पहुंच गए। उन्हें उतारा और उन्हें आंख पर पट्टी बांधकर लेकर गए और ले जाकर तैयार किया। राजा ने बहुत मन्नतें की कि भाई मैं राजा हूं, तुम्हारे यहां बड़ा जबरदस्त मैं ऐशो आराम का किला बना दूंगा, तुम्हें रुपए पैसे जो चाहिए, अशरफियां, धन दौलत सब कुछ दूंगा, मुझे छोड़ दो। कबीले वालों ने कहा कि हमें धन दौलत की कोई जरूरत नहीं है, हमें तो देवी प्रसन्न होनी चाहिए, इसके लिए बलि दे रहे हैं। अब लेप वगैरह करा के और वो तैयार किया राजा को, और राजा को तैयार करके जैसे ही लेकर गए अपने कबीले के सरदार के पास, तो वहां पर पता लगा कि उनके अंगूठे में तो एक खरोच लगी हुई है, मरहम पट्टी कर रखी है, घाव बना हुआ है। तो उस कबीले के राजा ने कहा कि जिस शरीर पर अंग भंग होता है उसकी बलि नहीं दी जा सकती है।
तो इसको छोड़ दिया जाए। तो राजा को उस वक्त याद आया कि जो भगवान करता है अच्छे के लिए करता है, मेरे तो अंगूठे के अंदर ये अगर ये ऐसा नहीं होता तो फिर मेरी आज बलि हो जाती। वो वापस अपने किले में पहुंचते हैं और वो जो मंत्री को वापस बुला के लाते हैं सह सम्मान के, भाई तूने सही कहा था। लेकिन राजा एक सवाल जरूर उनसे पूछते हैं कि मंत्री एक बात बता कि मेरा तो अंगूठा कटा, इस पर भगवान ने भलाई की और मैं बच गया, लेकिन तुझे बैठे बैठा इतने सारे कोड़े पड़े, देश निकाला देना पड़ा, जेल में जाना पड़ा, इसके पीछे भगवान ने क्या अच्छा किया है? उसने कहा महाराज एक बात बताता हूं, आपका अंगूठा कटा था, मेरा नहीं कटा था। अगर हम साथ में आगे जाते तो आपको छोड़कर मुझे पकड़ के मेरी बलि दे देते। इसलिए भगवान जो करता है अच्छे के लिए करता है। आप भी इस पर विश्वास रखिए प्रिय साथियों, ईश्वर देख रहा है कहीं ना कहीं से, सत्कर्म करिए, वह आपके दिन आपके लिए एक दिन अच्छे से अच्छे दिन बनाने शुरू कर देगा। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।